IPL 2021 ओल्ड इज गोल्ड हैं अमित मिश्रा, यह कारनामा करने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बने। Delhi Capitals ने आखिरकार IPL 2021 में Mumbai Indians पर जीत हासिल कर ली। UAE में हुए पिछले सीजन में मुंबई ने Delhi के खिलाफ चारों मुकाबले जीते थे। अड़तीस साल के leg-spinner अमित मिश्रा ने चार विकेट लेकर मुंबई को एक सौ सैंतीस रन पर रोक दिया। इसके बाद Delhi ने लक्ष्य को 19.1 ओवर में चार विकेट पर हासिल कर लिया। यह Delhi की मौजूदा सीजन में तीसरी जीत है। दूसरी ओर यह मुंबई की चौथे मैच में दूसरी हार है। अमित ने पांचवीं बार चार विकेट लेने का कारनामा किया। अब तक कोई भारतीय ऐसा नहीं कर सका है। अमित मिश्रा को पिछले सीजन में सिर्फ तीन मैच खेलने का मौका मिला था, लेकिन इस गेंदबाज ने अपनी लय नहीं खोई। मौजूदा सीजन का दूसरा मैच खेल रहे इस गेंदबाज ने रोहित शर्मा, हार्दिक पंड्या, कायरन पोलार्ड और ईशान किशन को आउट किया। उन्होंने एक ही ओवर में रोहित और हार्दिक को आउट करके मुंबई को वापसी का मौका नहीं दिया। एक सौ सैंतीस रन मौजूदा सीजन में मुंबई का सबसे कम स्कोर भी है। मलिंगा का रिकॉर्ड तोड़ने से सिर्फ सात कदम दूर। अमित मिश्रा आईपीएल में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज हैं। ओवरऑल विकेट लेने वाले गेंदबाजों की बात की जाए तो अमित दूसरे नंबर पर काबिज हैं। श्रीलंका के लसित मलिंगा 170 विकेट लेकर टॉप पर हैं। मलिंगा क्रिकेट से संन्यास ले चुके हैं। वहीं अमित मिश्रा एक विकेट के साथ दूसरे नंबर पर हैं। यानी वे अगर मौजूदा सीजन में सात विकेट और ले लेते हैं तो सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन जाएंगे। उन्होंने चार बार चार विकेट और एक बार पांच विकेट लेने का कारनामा किया है। इतना ही वे टी बीस लीग में सबसे ज्यादा तीन बार हैट्रिक लेने गेंदबाज भी हैं। पांचवीं बार चार से अधिक विकेट लिए, बतौर भारतीय सबसे ज्यादा। मैच में अमित मिश्रा ने चार विकेट लिए। ओवरऑल आईपीएल रिकॉर्ड की बात की जाए तो उन्होंने पांचवीं बार चार या उससे अधिक बाद विकेट लेने का कारनामा किया है। यह बतौर भारतीय सबसे ज्यादा है। बाएं हाथ के स्पिन गेंदबाज रविंद्र जडेजा और तेज गेंदबाज लक्ष्मीपति बालाजी ने चार चार बार ऐसा किया है।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.